अस्वीकरण। प्रयास यह रहा है कि किसी भी कॉपीराइट का उल्लंघन ना किया जाए। यदि हाँ, तो भविष्य के संस्करणों में इसकी स्वीकृति के लिए इसे हमारे ध्यान में लाया जा सकता है। इस डिजिटल सामग्री के किसी भी हिस्से को कागज़ या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर किसी भी तरह से या किसी भी माध्यम से पुनः संग्रहीत, संग्रहीत या वितरित नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि अधिकृत ना हो। भाषण और श्रवण विकलांगता वाले उम्मीदवारों के लिए डिजिटल सामग्री। सेक्टर कृषि और संबंध। उपक्षेत्र कृषि फसल उत्पादन। व्यवसाय भूनिर्माण और बागवानी। संदर्भ आईडी A G R slash Q शून्य आठ शून्य एक। संस्करण एक दशमलव शून्य। एन एस क्यू एफ स्तर चार। अध्याय छः, रोजगार और उद्यमिता कौशल। इकाई छः दशमलव एक, व्यक्तिगत ताकत और मूल्य प्रणाली। रोजगार और उद्यमिता कौशल। इस मॉड्यूल में आप व्यक्तिगत शक्ति और मूल्य प्रणाली, डिजिटल साक्षरता के बारे में जानेंगे कि कैसे रोजगार और स्वरोजगार की तैयारी की जाए, कैसे एक उद्यमी बनने के लिए खुद को तैयार करें। व्यक्तिगत ताकत और मूल्य प्रणाली। इस इकाई में आपको स्वास्थ्य, स्वच्छता, सुरक्षित कार्य वातावरण, प्रेरणा के बारे में सिखाएंगे। स्वास्थ्य और सफाई। स्वास्थ्य। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार स्वास्थ्य एक पूर्ण राज्य है। शारीरिक, मानसिक और सामाजिक कल्याण और केवल बीमारी, दुर्लभता का अभाव नहीं। विश्व स्वास्थ्य संगठन। कुछ सामान्य स्वास्थ्य मुद्दे हैं एलर्जी, दमा, त्वचा विकार, अवसाद और चिंता, मधुमेह, खांसी, जुकाम और गले में खराश, सोने में कठिनाई, मोटापा। आप स्वस्थ रह सकते हैं। फल, सब्जियां और नट्स जैसे स्वस्थ भोजन खाएं। स्वस्थ फल।
अस्वास्थ्यकर और शल्य चिकित्सक भोजन पर कटौती करें। रोज पर्याप्त पानी पिएँ। पानी। धूम्रपान या शराब नहीं पीना। धूम्रपान निशेष शराब नहीं पीना। सप्ताह में चार से पाँच बार दिन में कम से कम तीस मिनट तक व्यायाम करें। व्यायाम। आवश्यकता पड़ने पर टीकाकरण करें। टीका। योग व्यायाम और ध्यान का अभ्यास करें। योग। स्वच्छता। स्वच्छता का अर्थ है कि आप अपने परिवेश को स्वच्छ रखने के लिए जो कुछ भी आवश्यक है उसे सुनिश्चित करें, ताकि आप कीटाणु और बीमारियों के फैलने की संभावना को कम कर सकें। आदत। एक आदत एक व्यवहार है जिसे अक्सर दोहराया जाता है। कुछ अच्छी आदतें हैं, कुछ अच्छी आदतें जिन्हें आपको अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाना चाहिए। हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोण रखें। सकारात्मक रवैया। व्यायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएँ। रोज़ कसरत करें। प्रेरक और प्रेरणादायक कहानियाँ पढ़ें। जितना हो सके स्माइल करने की आदत बनाएँ, मुस्कुराते हुए। परिवार और दोस्तों के लिए समय बनाएँ। जल्दी सो जाना और जल्दी जगना। जल्दी सोएँ। कुछ बुरी आदतें जिन्हें आपको तुरंत छोड़ देना चाहिए। नाश्ता छोड़ना। भूख ना लगने पर भी बार बार नाश्ता करना। बहुत अधिक चपटा और मीठा भोजन करना। धूम्रपान, शराब पीना और ड्रग्स करना। जितना आप खर्च कर सकते हैं उससे अधिक पैसा खर्च करना।
देर से उठना और देर तक जगना। आत्मविश्लेषण। वास्तव में अपनी पूरी क्षमता को प्राप्त करने के लिए आपको अपने अंदर गहराई से देखने और यह पता लगाने की आवश्यकता है कि आप वास्तव में किस तरह के व्यक्ति हैं। आपके व्यक्तित्व को समझने का यह प्रयास आत्मविश्लेषण के रूप में जाना जाता है। प्रेरणा। प्रेरणा एक निश्चित तरीके से अभिनय या व्यवहार करने का आपका कारण है। हम मैस्लो की ज़रूरतें के पदानुक्रम को देखकर इसे बेहतर समझ सकते हैं। आवश्यकताओं का मैस्लो का पदानुक्रम। प्रसिद्ध अमेरिकी मनोवैज्ञानिक अब्राहम मैस्लो का मानना है कि लोगों को पाँच प्रकार की ज़रूरतें हैं। बहुत बुनियादी ज़रूरतें, जिसे मनोवैज्ञानिक ज़रूरत कहा जाता है, वहाँ से लेकर अधिकांश महत्वपूर्ण नोट्स तक। आत्मविकास के लिए आवश्यक है, जिन्हें आत्मबोध की आवश्यकता कहा जाता है। शारीरिक और आत्म प्रति की ज़रूरत की बातचीत तीन अन्य आवश्यकताएँ हैं। सुरक्षा की ज़रूरतें, अपनापन और प्यार की ज़रूरतें और एस्टीम की ज़रूरतें। रवैया। किसी चीज़ के बारे में सोचने और महसूस करने के लिए दृष्टिकोण को अपनी प्रवृत्ति सकारात्मक या नकारात्मक के रूप में वर्णित किया जा सकता है। रवैया। सकारात्मक दृष्टिकोण कैसे बनाए रखें? यदि हम चाहते हैं तो हमने एक दृष्टिकोण को सुधारना, नियंत्रित करना और बदलना संभव है। निम्नलिखित युक्तियाँ सकारात्मक मानसिकता को बढ़ावा देती हैं। याद रखें कि आप अपने दृष्टिकोण को नियंत्रित करते हैं, ना कि दूसरे तरीके से। अपने दृष्टिकोण पर नियंत्रण रखें। दिन में कम से कम पंद्रह मिनट पढ़ने, कुछ सकारात्मक देखने और सुनने के लिए समर्पित करें। कुछ सकारात्मक पढ़ें। नकारात्मक लोगों के बीच जो केवल शिकायत करते हैं और खुद को शिकायत करना बंद कर देते हैं। सकारात्मक शब्दों के साथ अपनी शब्दावली का विस्तार करें और अपने दिमाग से नकारात्मक वाक्यांशों को हटा दें। अपनी शब्दावली का विस्तार करें।
सराहना करें। अपने आप में, अपने जीवन में और दूसरों में क्या अच्छा है इस पर ध्यान केंद्रित करें। खुद को पीड़ित समझना बंद करें और सक्रिय होना शुरू करें। अपने आप को सफल होने और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की कल्पना करें। अपने लक्ष्य को प्राप्त कीजिए। काम की नैतिकता। कार्यस्थल में नैतिक होने का अर्थ है अपने सभी निर्णय और संचार में ईमानदारी, अखंडता और सम्मान जैसी मूल्यों का प्रदर्शन करें। इसका मतलब है कि झूठ, धोखा और चोरी जैसे नकारात्मक गुणों की प्रदर्शिता ना करें। एक मजबूत कार्य नीति के कुछ तत्व हैं। व्यावसायिकता। इसमें कुछ भी शामिल नहीं है कि आप अपने आप को कॉर्पोरेट सेटिंग में उस तरीके से पेश करते हैं जिस तरह से आप कार्यस्थल में दूसरों के साथ व्यवहार करते हैं। मान्यता। इसका मतलब यह है कि तनावपूर्ण या अस्थिर स्थिति के बावजूद शेष पद और कूटनीतिकता। मान्यता। निर्भरता। इसका मतलब है कि हमेशा अपने शब्द को रखना, चाहे वो समय पर काम देने के लिए बैठक के लिए आ रहे हों। निर्भरता। निष्ठा। इसका मतलब है कि निर्दिष्ट काम पूरा होने तक छोड़ने से इनकार करना और उत्कृष्टता के उच्चतम संभव स्तर पर काम पूरा करना। निष्ठा। हर निश्चय। इसका मतलब यह है कि बाधाओं को गले लगाने के बजाय चुनौतियों का सामना करना चाहिए ताकि आप उन्हें रोक सकें, वांछित परिणाम प्राप्त कर सकें। जवाबदेही। इसका मतलब है कि अपने कार्यों और अपने कार्यों के परिणामों की ज़िम्मेदारी लेना। जवाबदेही। विनम्रता। इसका अर्थ है सभी के प्रयासों को स्वीकार करना और उपलब्धियों का श्रेय साझा करना।
समय प्रबंधन। समय प्रबंधन आपके समय को व्यवस्थित करने और विभिन्न गतिविधियों के बीच अपना समय आवंटित करने के लिए निर्णय लेने की प्रक्रिया है। अच्छा समय प्रबंधन स्मार्ट काम करने और कड़ी मेहनत करने के बीच का अंतर है। समय प्रबंधन का उपयोग करने के लिए नेतृत्व कर सकते हैं जैसे अधिक उत्पादकता, बेहतर पेशेवर प्रतिष्ठा, बेहतर प्रतिष्ठा, करियर में उन्नति की अधिक संभावना है। उच्च दक्षता, करियर में उन्नति, तनाव कम करना, लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अधिक से अधिक अवसर, लक्ष्य प्राप्ति। प्रभावी ढंग से समय का प्रबंधन ना करने से अवांछनीय परिणाम हो सकते हैं। लापता समय सीमा, घटिया काम की गुणवत्ता, रुका हुआ करियर, अपर्याप्त कार्य आउटपुट, खराब पेशेवरी प्रतिष्ठा, खराब प्रतिष्ठा, तनाव और चिंता में वृद्धि, तनाव बढ़ाए। अपने समय का प्रबंधन करने के लिए कुछ उपयोगी सुझाव हैं। अपने दिन की योजना बनाएँ और साथ ही रुकावट रुकावटों की योजना बनाएँ। व्यवधान की योजना। एक परेशान मत करो साइन आप करें जब आपको पूरी तरह से एक निश्चित मात्रा में काम पूरा करना हो। अपने मन को विचलित करने से बंद करें। अपना काम सौंपिए। यह न केवल आपके काम को तेज़ी से पूरा करने में मदद करेगा, बल्कि आपको आपके आसपास के लोगों को अद्वितीय कौशल और क्षमताओं को भी दिखाएगा। अपना काम सौंपिए।
टालना बंद करो। अपने आप को याद दिलाएँ कि असफलता या विश्वास के देर के कारण आमतौर पर स्थिति उत्पन्न होती है कि आप चीज़ों को पूरी तरह से नहीं कर सकते जैसे कि आप उन्हें करना चाहते हैं। टालना बंद करें। प्राथमिकता। प्रत्येक कार्य को उसकी अर्जेंसी या महत्व स्तर के क्रम में पूरा करने के लिए सूचीबद्ध करें। फिर प्रत्येक कार्य को एक एक करके पूरा करने पर ध्यान दें। अपने कार्य गतिविधियों का एक लॉग बनाए रखें। आपको यह समझने में मदद करने के लिए ताला का विश्लेषण करें कि आप कितने कुशल हैं और हर रोज़ कितना समय बर्बाद होता है। क्रोध प्रबंधक। क्रोध प्रबंधक की प्रक्रिया है उस संकेतों को पहचानना, सीखना जो आप या फिर कोई और को क्रोधित करे। सकारात्मक तरीके से स्थिति को शांत करने के लिए कार्रवाई का सबसे अच्छा तरीका लेना। क्रोध प्रबंधक का मतलब क्रोध को दबाना नहीं है। यहाँ कुछ रणनीतियाँ दी गई हैं जो आपके क्रोध को नियंत्रित करने में आपकी मदद कर सकता है। रणनीति एक, विश्राम। सांस लेने के इस सरल व्यायाम को आजमाएँ। अपने डायाफ्राम से गहरी सांस लें, अपनी छाती से सांस ना लें। अपने पेट से आने वाली अपनी सांस की कल्पना करें। सांस लेते समय शांत शब्द को दोहराएँ। एक आराम का क्षण चित्र, यह आपकी स्मृति या आपकी कल्पना हो सकता है। विश्राम। रणनीति दो, संज्ञानात्मक पुनर्गठन। संज्ञानात्मक पुनर्गठन का मतलब है कि आपके सोचने का तरीका बदलना। क्रोध आपको शाप, शपथ, अतिरंजना और नाटकीय रूप से कार्य कर सकता है। जब ऐसा होता है तो अपने गुस्से वाले विचारों को अधिक तार्किक लोगों के साथ बदलने के लिए खुद को मजबूर करें। उदाहरण के लिए, सब कुछ बर्बाद हो गया। सोचने के बजाय अपनी मानसिकता बदलें और खुद को बताएँ, यह दुनिया का अंत नहीं है और नाराज़ होने में इसका समाधान नहीं होगा। रणनीति तीन, समस्या हल करना। एक समस्या के बारे में गुस्सा करना जिसे आप नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, वह पूरी तरह से प्राकृतिक प्रतिक्रिया है। समस्या से निपटना और उसका सामना करने पर ध्यान दें।
अपने आप को याद दिलाएँ कि आप स्थिति से निपटने की पूरी कोशिश करेंगे। यदि आप अपनी इच्छा अनुसार समाधान नहीं प्राप्त करते हैं तो आप स्वयं को दोष नहीं देंगे। समस्या का सुलझाना। रणनीति चार, बेहतर संचार। जब आप क्रोधित होते हैं तो गलत निष्कर्ष पर कूदना बहुत आसान होता है। इस मामले में आपको प्रतिक्रिया करने से रोकने के लिए खुद को मजबूर करने की आवश्यकता है। ध्यान से सोचें कि आप क्या कहना चाहते हैं। कहने से पहले अपने आप को ध्यान से सुनने के लिए मजबूर करें कि दूसरा व्यक्ति क्या कह रहा है। फिर जवाब देने से पहले बातचीत के बारे में सोचें। बेहतर संचार। रणनीति पाँच, अपने परिवेश को बदलना। यदि आप पाते हैं कि आपका वातावरण आपके क्रोध का कारण है तो कोशिश करें अपने आप को अपने परिवेश से विराम दें। अपने लिए कुछ व्यक्तिगत समय निर्धारित करने के लिए एक सक्रिय निर्णय लें, क्योंकि यह आपको शांत करने में मदद करने के लिए निश्चित है। तनाव प्रबंधक। कुछ भी जो हमारे कल्याण को चुनौती या धमकी देता है, उसे तनाव के रूप में परिभाषित किया जाता है। तनाव आंतरिक और बाहरी कारणों के कारण से होता है। तनाव के आंतरिक कारण निरंतर चिंता, कठोर सोच, अवास्तविक उम्मीद, निराशावाद, नकारात्मक आत्म बात, ऑल इन ऑल आउट रवैया। तनाव के बाहरी कारण प्रमुख जीवन परिवर्तन, रिश्ते के साथ कठिनाइयाँ। करने के लिए बहुत ज़्यादा है। काम पर या स्कूलों में कठिनाइयाँ, वित्तीय कठिनाइयाँ, बच्चों से लेकर परिवार के बारे में चिंता करना। तनाव के बाहरी कारण। निम्नलिखित टिप्स आपके तनाव को बेहतर ढंग से प्रबंधित करने में आपकी मदद कर सकते हैं। विभिन्न प्रकारों पर ध्यान दें, जिसमें आप अपने तनाव के विभिन्न स्रोत को संभाल सकते हैं। याद रखें कि आप सब कुछ नियंत्रित नहीं कर सकते, लेकिन आप नियंत्रण कर सकते हैं कि आप कैसे प्रतिक्रिया देते हैं। गुस्से से रक्षात्मक और निष्क्रिय रूप से प्रतिक्रिया करने के बजाय अपनी भावनाओं और विचारों पर चर्चा करें।
जब आप तनाव महसूस करने लगें तो ध्यान, योग और ताई ची जैसे विश्राम तकनीकों को अभ्यास करें। योग और ध्यान। अपने दिन का एक भाग व्यायाम के लिए समर्पित करें। व्यायाम। फल और सब्जियों जैसे स्वस्थ खाद्य पदार्थ खाएँ। स्वस्थ खाएँ। अपने दिन की योजना बनाएँ ताकि आप कम तनाव के साथ अपने समय का बेहतर प्रबंधन कर सकें। आवश्यकता होने पर लोगों और चीज़ों के लिए ना बोलें। अपने शौक और हितों को आगे बढ़ाने के लिए समय निर्धारित करें। सुनिश्चित करें कि आप कम से कम सात से आठ घंटे की नींद लें। अपने कैफीन का सेवन कम करें। परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताएँ। धन्यवाद।